Hello students, welcome back. तो देखो स्टूडेंट्स, लास्ट टॉपिक जो हमने कंप्लीट किया था, आई होप पूरा का पूरा चैप्टर आपको क्लियर हुआ होगा। इसमें हमने बात करी कि ग्लोबलाइजेशन क्या है, इंटरनेशनलाइजेशन क्या होता है, जब हम इंटरनेशनल ट्रेड करते हैं <clears throat> तो क्या-क्या चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं। आज के इस लेक्चर में स्टूडेंट हम बात करेंगे इंटरनेशनल बिजनेस एनवायरनमेंट। और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने प्रीवियस वीडियोस को बहुत ध्यान से नहीं देखा है तो उसे जरूर देखना, क्योंकि जो ये टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं ना, इंटरनेशनल बिजनेस एनवायरनमेंट, इसका टॉपिक बिजनेस एनवायरनमेंट ऑलरेडी मैं आपको थोड़ी सी डिटेल दे चुका हूं, राइट। बट स्टिल मैं आपको फिर भी एक ब्रीफ आइडिया दे देता हूं बिजनेस एनवायरनमेंट के बारे में, सो that आपको ये बात समझ में आ जाए। देखो, सबसे पहले समझो, जैसा कि मैं हर क्लास में बोलता हूं, क्योंकि आप मोस्टली स्टूडेंट्स वो वाले हैं जो कॉमर्स में हैं, कॉमर्स पढ़ चुके हैं, तब जाके आप इन कोर्सेज को चूज कर रहे हो। अज्यूमिंग that, मैं बार बार आपसे कहता हूं कि आप अगर ट्वेल्थ क्लास का बिजनेस याद करोगे तो ट्वेल्थ क्लास के बिजनेस में आपने बिजनेस एनवायरनमेंट पढ़ा था, तो जो वो टॉपिक आपने पढ़ा था ना, उसी से मिलता जुलता टॉपिक है ये, कुछ अलग से कोई टॉपिक नहीं है। तो पहले मैं आपसे बात करता हूं कि ये जो बिजनेस एनवायरनमेंट है इसका क्या मतलब है, ठीक है। और अगर मैं डोमेस्टिक बिजनेस कर रहा हूं या अगर मैं इंटरनेशनल बिजनेस कर रहा हूं तो उसमें इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। ओके, देखो स्टूडेंट, आपको बिजनेस शुरू करना है, लेट्स जस्ट सपोज आप अपना ये पढ़ाई कंप्लीट करके बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, राइट। अब जब आप बिजनेस करोगे ना, तो दो चीजें होती हैं जिनको आपको ध्यान देना होता है। मैं बात करूंगा उन दो चीजों को, एक काम करते हैं फैक्टर्स में डिवाइड करते हैं, और इन फैक्टर्स को हम कहते हैं दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। एक होंगे हमारे पास इंटरनल फैक्टर्स और एक हमारे पास होंगे एक्सटर्नल फैक्टर्स, ठीक है। तो दो फैक्टर्स हैं, internal and external. Internal factors student उन फैक्टर्स को कहा जाता है जो आपके प्रीमाइसेस के अंदर होते हैं और जिन पे आपका कंट्रोल है। तो इंटरनल फैक्टर्स को मैं एक तरीके से कंट्रोलेबल फैक्टर्स की फॉर्म में भी बोलना चाहूंगा, विच इज नॉट गलत, ठीक है, विच इज नॉट इनकरेक्ट, क्योंकि ये कंट्रोलेबल है। आपकी कंपनी का मैनेजमेंट ठीक नहीं हो रहा है, आपका लेबर ठीक से काम नहीं कर रहा है, डिसिप्लिन लेबर नहीं है, तो कुछ अगर ऐसे इश्यूज है तो भाई ये तो कंट्रोलेबल है ना, तेरे कंट्रोल में है, तुम अपना देख लो क्या प्रॉब्लम है, कोई मशीन खराब चल रही है, कोई पॉलिसी ठीक नहीं है, कोई रूल आपने गलत बना दिया है या ज्यादा स्ट्रिंजेंट रूल है, तो ये तो कंट्रोलेबल है। लेकिन अगर मैं एक्सटर्नल की बात करूंगा तो स्टूडेंट्स एक्सटर्नल फैक्टर्स कौन से होते हैं जो बियॉन्ड योर कंट्रोल होते हैं। ये वो फैक्टर्स होते हैं जो कि क्या हो जाएंगे, जो कि अनकंट्रोलेबल हो जाते हैं, ठीक है।
तो एक्सटर्नल क्या हुए? जो अनकंट्रोलेबल होते हैं। इंटरनल क्या हुए? जो कंट्रोलेबल होते हैं, ठीक है। अब एक्सटर्नल क्योंकि मेरे हाथ में नहीं है, इनको मैं कंट्रोल नहीं कर सकता, लेकिन मैं क्या कर सकता हूं? I can amend my ways, I can amend my ways of doing business. मैं अपने तरीके बदल सकता हूं ताकि मेरे बिजनेस को इनकी वजह से नुकसान ना हो। आप समझ रहे हो ना, मैं यहाँ पे तो भाई मैं अपने रास्ते बदल लूंगा, मैं लेबर पसंद नहीं हटाओ उस लेबर को, ये रूल समझ नहीं आ रहा, ये रूल हटा दो, ये पॉलिसी ठीक से काम नहीं कर रही, इसको चेंज कर देते हैं। एक्सटर्नल में मेरा कोई, कोई रोल नहीं है, ये होगा तो ये होगा ही होगा। और इनको करने के लिए, इनके ऊपर मतलब, एक तरीके से ओवरकम करने के लिए मैं अपने रास्ते बदल सकता हूं, इस तरीके की चीजें करके कि ये मेरे को अफेक्ट ना करे। तो बिजनेस एनवायरनमेंट का मतलब है वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स जो बिजनेस के कंट्रोल में नहीं है, ठीक है, और बिजनेस को क्या करना पड़ता है, बिजनेस को राइट एक्शन लेने पर, राइट टाइम पे राइट एक्शन लेकर के बिजनेस क्या कर सकता है, उन चीजों को रेक्टिफाई कर सकता है ताकि उनका जो अफेक्ट है वो बिजनेस पे कम से कम आए, ठीक है। तो what is business environment? Sum total of all the external factors. If I have to write for you, sum total of all the external factors, okay, which affects business and over which business has no control, ठीक है। वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स जो बिजनेस को एक्सटर्नली अफेक्ट करेंगे और जिनके ऊपर बिजनेस का कोई भी कंट्रोल नहीं होगा, तो उन सारे फैक्टर्स को स्टूडेंट्स क्या कहा जाता है, बिजनेस एनवायरनमेंट कहा जाता है। होपफुली आपको ये वाली बात जो है वो समझ में आ गई होगी कि बिजनेस एनवायरनमेंट का मीनिंग क्या है। चलो आगे अब हम बात करने जा रहे हैं स्टूडेंट कि ये फैक्टर्स हैं कौन से, राइट। चलो एक मिनट मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ। तो अगर मैं बिजनेस एनवायरनमेंट की बात करूं तो मैंने आपको समझाया पहले भी हुआ है, ये बिजनेस एनवायरनमेंट के जो फैक्टर्स है इनको याद रखने का बहुत सिंपल सा तरीका होता है। मैं ये डोमेस्टिक बात कर रहा हूँ, इंटरनेशनल में थोड़ा बहुत इसी जैसा होगा, ठीक है, और कुछ फैक्टर्स अलग भी होंगे, ठीक है। तो ये जो हमारे एनवायरनमेंट के फैक्टर्स है वे कितने पार्ट में डिवाइड है, पांच पार्ट में। SLEPT, S L E P T, slept. Now what is slept? S का मतलब स्टूडेंट्स क्या हो गया, सोशल फैक्टर्स जो मेरे बिजनेस को एक्सटर्नली अफेक्ट करेंगे, ठीक है। फिर लीगल फैक्टर्स, ठीक है, फिर इकोनॉमिक, फिर पॉलिटिकल, फिर टेक्नोलॉजिकल। ओके, तो ये हमारे पास क्या है स्टूडेंट, ये हमारे पास बिजनेस एनवायरनमेंट, ठीक है। पांच फैक्टर्स जो मेरे बिजनेस को अफेक्ट करेंगे और जिनके ऊपर मेरा जो कंट्रोल है वो कुछ भी नहीं है। बस अगर कुछ हो गया, इनमें कोई भी चेंजेस आते हैं तो मुझे देखना पड़ेगा कि किस तरीके से मैं एक राइट एक्शन लेकर के उस चीज से ओवरकम करके अपने बिजनेस को वापस प्रॉफिटेबल बनाऊं। सोशल फैक्टर स्टूडेंट वही कि आपकी कंट्री में रिलीजन को लेकर के क्या पर्सपेक्टिव है। अब जैसे आप समझते हो कि आप हम आ, इंडिया में है तो इंडिया एक सेक्युलर नेशन है, तो यहाँ पे आप कोई भी बिजनेस करो, बी इट के आप कोई इस्लामिक जो मतलब इस्लाम जो धर्म है उसके अकॉर्डिंगली कोई बिजनेस करना चाह रहे हो, या फिर क्रिश्चियन जो है कम्युनिटी है उनके अकॉर्डिंग, या फिर हिंदू है या फिर सिख है या जैनिज्म है, ठीक है, या फिर बुद्धिज्म है उसके अकॉर्डिंग, तो आपको सब तरीके के कस्टमर मिल जाएंगे मेजरली, क्योंकि सेक्युलर कंट्री है तो हर तरीके के लोग रहते हैं, तो आप पर्टिकुलर कम्युनिटी के हिसाब से भी अगर टारगेट करोगे कोई प्रोडक्ट तो आपका काम चल जाएगा। तो दैट इज सोशल फैक्टर। लेकिन वहीं अगर हम मान लो कि हम मिडिल ईस्ट की कंट्रीज में जाते हैं तो मिडिल ईस्ट की ज्यादातर जो कंट्रीज है, मैं ये नहीं कह रहा कि वहां पे हिंदू लोग नहीं है, सिख लोग नहीं है, लेकिन student what about the majority, तो मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन जो वहां पे वो कौन सी है, वो है मुस्लिम कम्युनिटी, इस्लामिक जो रिलीजन के लोग हैं वो ज्यादा रहते हैं। तो क्योंकि उस रिलीजन के लोग ज्यादा हैं तो आपके पास पॉसिबिलिटीज उस फील्ड में, उन प्रोडक्ट्स में ज्यादा बढ़ जाएगी देन कि अगर आप ट्रेड करने बैठ जाओ कोई सिख कम्युनिटी का प्रोडक्ट या कोई हिंदू कम्युनिटी का प्रोडक्ट, तो that is the social factor. इसके अलावा आपकी कंट्री में जेंडर इक्वालिटी कैसी है, इससे बहुत फर्क पड़ता है। अगर आपकी कंट्री में जेंडर इक्वालिटी अच्छी खासी है, मतलब आपकी कंट्री जो है वो मेल फीमेल में इतना ज्यादा डिस्टिंग्विश नहीं करती, तो आपको एक लेबर फाइंड आउट करना आसान होगा। क्योंकि अगर आप ऐसी कंट्री में जाते हो जहां पे फीमेल को काम करना अलाउड नहीं है या थोड़ा अभी भी ऑर्थोडॉक्स सोच है, तो ऐसे में क्या प्रॉब्लम आएगी कि आपको सिर्फ जो लेबर है वो मेल ही मिलेगी, राइट। तो सोशल फैक्टर्स का एक बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले हो जाता है हमारे बिजनेस की फाउंडेशन के अंदर। फिर लीगल फैक्टर्स, लीगल फैक्टर्स का मतलब है कि उस कंट्री के, देखो every land has their own law, है ना, तो उस लॉज के अकॉर्डिंग क्या बनाना अलाउड है क्या नहीं। जैसे कि like what I have studied and I have like like I have heard कि यूएस uh, के कुछ पार्ट में मारिजुआना जो होता है, गांजा जिसे हम बोलते हैं, वो लीगल है, वीड जो है लीगल है, बट इंडिया में तो कहीं भी लीगल नहीं है। मतलब मतलब उसकी खेती हो रही है बट जिनको उसकी परमिशन दी गई है, जिनके पास लाइसेंस है उन्हीं को अलाउड है, बाकी ऐसे कंजम्पशन तो किसी को अलाउड ही नहीं है। तो अब अगर आप ऐसा कोई बिजनेस करते हैं जो आपके लैंड के लॉज के अगेंस्ट है, तो definitely it will land you into some troubles, है ना। तो ये चीज हमें ध्यान रखनी पड़ेगी कि जो लीगल फैक्टर्स है वो कौन से हैं, कंट्री के लॉज के अकॉर्डिंगली हम बिजनेस करें। इकोनॉमिक फैक्टर, देखो मैं किसी भी देश में बिजनेस के लिए जाऊंगा तो वहां पे इंटरेस्ट रेट कितना है, अगर मैं लोन लेता हूं तो इंटरेस्ट रेट कितना है, वहां पे जब मैं फिक्स डिपॉजिट्स के अंदर अगर कुछ टाइम के लिए अपना पैसा ब्लॉक करना चाह रहा हूं तो उसमें इंटरेस्ट रेट कितना है, कंट्री में इन्फ्लेशन कितना है, तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो कहीं ना कहीं मेरे बिजनेस को इंपैक्ट करेंगे। देन पॉलिटिकल, पॉलिटिकल का मतलब है कि उस कंट्री की जो गवर्नमेंट है वो क्या सोचती है बिजनेस के लिए। जैसे आज प्रेजेंटली अगर मैं बात करूं तो प्रेजेंट टाइम में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, तो वो बिजनेस बहुत अच्छे से समझते हैं and he is just trying like by मतलब बाय एनी मींस कि किसी भी तरीके से ज्यादा से ज्यादा बिजनेस जो है वो इंडिया के अंदर लाया जा सके। मतलब दुनिया के कोई भी देश है उन देशों से जो बिजनेस है वो क्या हो, हो सके, इंडिया में लाया जा सके। अभी रिसेंटली मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इट्स जस्ट कि टेंथ ऑफ मार्च के आसपास एक डील साइन की गई है यूरोप के जो चार नेशन है उनके साथ, और उन्होंने बोला है कि आने वाले 15 इयर्स में, जिसमें नीदरलैंड्स है, स्विट्जरलैंड है, आयरलैंड है और एक है लिंचनस्टेनिया करके कोई एक कंट्री है यूरोप की, इन चारों ने मिलकर डिसाइड किया है that they are going to invest dollar hundred billion okay in coming 15 years. Student अगर मैं इसको डॉलर को रुपी टर्म में समझाने की कोशिश करूं तो ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट हो जाएगा मुकेश अंबानी जो है उनकी जो नेटवर्थ है उसके बराबर। So it will be somewhere around 9 lakh crore. तो इतना पैसा 15 साल में इन्वेस्ट करेंगे। तो आप समझ रहे हो पॉलिटिकल पार्टीज का क्या विजन है बिजनेस के टुवर्ड्स, वो आपको हेल्प करेगा बिजनेस को ग्रो करने में या आपको वार्न कर देगा कि यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो बिजनेस के लिए इतना फेवर में नहीं है, एक्सटर्नल बिजनेस के फेवर में नहीं है, तो हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। And then technological of course, अब आप देखो ना, आज से अगर थर्टी इयर्स बैक अगर हम जाते हैं, थर्टी फोर्टी इयर्स बैक, तो टीचिंग एजुकेशन कितना नैरो कॉन्सेप्ट था। मतलब सोच के देख लो कि इसमें इनकम और इसमें एजुकेट करना कितना चैलेंजिंग था, that you are a teacher and you are a good teacher, ठीक है, बट आप रिस्ट्रिक्टेड थे टू अ पर्टिकुलर प्लेस कि आप यहीं पढ़ा सकते हो, तो अगर किसी स्टूडेंट को पढ़ना है तो वहां तक आना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अब मैं I am sure आप इस बात को समझ पाओगे कि मैं इन वीडियोस के through I really don't know कि कितने ही स्टूडेंट्स को मैं इन वीडियोस के थ्रू पढ़ा लूंगा। मतलब बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको मैं कभी देखे, मतलब बहुत से क्या किसी को भी नहीं देख पाऊंगा, ठीक है, लेकिन आपको फिर भी मैं पढ़ा दूंगा कि ये पूरा सब्जेक्ट क्या है, कैसे टेक्नोलॉजिकल हेल्प। तो ये पांचों चीजें हैं स्टूडेंट जो बिजनेस को इंपैक्ट कर सकती है, राइट, और करती ही है, एंड आप इनको चेंज होने से आप इनमें कुछ रोक नहीं सकते। इट्स जस्ट कि जो भी चेंजेस आए हैं उनके अकॉर्डिंग आप अपने वेज को मॉडिफाई करिए, अपना नेविगेशन थोड़ा चेंज करिए, so that you can be a profitable तो वेंचर। तो आप बिजनेस इंडिया में करें या बिजनेस बाहर करें, हर जगह के बिजनेस एनवायरनमेंट आएंगे। तो इस चैप्टर के अंदर we are going to discuss about this only कि बिजनेस एनवायरनमेंट इंटरनेशनल पे क्या-क्या होते हैं, राइट। चलो।
तो देखो थोड़ा सा जो लिखा हुआ है पहले हम वो पढ़ लेते हैं। National and foreign environment, business is a dynamic activity, okay, which is influenced by environment around it. This requires scanning the environment in which the business operates, okay, so as to plan accordingly, right? तो इसमें तुम्हें देखना है कि पहले कहीं भी बिजनेस करना है तो पहले देखना है सारी चीजों को, सोशल एनवायरनमेंट को, टेक्नोलॉजिकल को, ताकि तुम्हें ये पता चल सके कि तुम्हें एग्जैक्टली करना क्या है उस जगह पर जाकर के, कैसे तुम अपना मूव लोगे, right. So environment scanning refers to systematic analysis of information to determine which factors present in the environment affect the business activities such as marketing, production, finance, personnel and how, right? So the business environment can be classified into micro and macro. चलो अब ये माइक्रो मैक्रो क्या है इसके बारे में भी बात कर लेता हूं मैं आपसे, ठीक है। तो देखो माइक्रो, आप अगेन अज्यूमिंग that कि आप मैक्सिमम कॉमर्स स्ट्रीम के स्टूडेंट है, 11th 12th and graduation of course, ठीक है। और अगर नहीं भी है तो क्योंकि आप b.com bcom ऑनर्स जैसे कोर्सेज कर रहे हैं, बीबीए जैसे कोर्सेज कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपने अब तक इकोनॉमिक्स तो पढ़ ही लिया होगा। तो इकोनॉमिक्स में दो पोर्शन आपको पढ़ाए जाते हैं, एक माइक्रो इकोनॉमिक्स, एक मैक्रो इकोनॉमिक्स। स्टूडेंट माइक्रो में ये जो आई हम पढ़ते हैं, this I stands for individual, right, और मैक्रो में जो ये ए हम पढ़ते हैं, this A stands for aggregate, right students. ये दो चीजें होती हैं माइक्रो मैक्रो में, इंडिविजुअल और एग्रीगेट, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक स्टडी का मतलब है जब आप बहुत माइक्रो स्टडी का मतलब जो बहुत एक छोटे लेवल पे आकर के इंडिविजुअल स्मॉल ग्रुप्स के लेवल पे आके चीजों को स्टडी करना चाहते हैं। लेकिन मैक्रो का मतलब होता है जब आप कलेक्टिवली स्टडी करना चाहते हैं पूरी इंडस्ट्री, पूरी कंट्री के बारे में, it's not a particular industry, अब आप चाहते हो कि पूरा ओवरऑल पिक्चर लेना। तो माइक्रो बिजनेस एनवायरनमेंट स्टूडेंट वो एनवायरनमेंट्स होते हैं जो पर्टिकुलर बिजनेस को इंपैक्ट करेंगे। जैसे कि मान लो आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो, लाइक मान लेता हूं सप्लायर, कस्टमर। अब एक बात समझो, मैं पढ़ा रहा हूं इन वीडियोस के थ्रू आपको, ठीक है। अब इसमें माइक्रो एनवायरनमेंट क्या है, आप मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो भी व्यूअर्स हैं, जो भी स्टूडेंट इन वीडियोस को देख रहे हैं वो मेरे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अगर मेरे पढ़ाने का तरीका आपको समझ में नहीं आता या आपको लगता है कि यार नहीं इस बंदे से हमें समझ में नहीं आ रहा है, ये सर ठीक है मेहनत तो कर रहे हैं बट हमें समझ में नहीं आ रहा, वो मैच नहीं हो पा रहा अंडरस्टैंडिंग, इस केस में ये सिर्फ मेरे बिजनेस को इंपैक्ट करने वाला है, बाकियों को नहीं, क्योंकि बाकियों को तो आप जाके फिर भी ट्राई करोगे ना, उनसे तो आपको समझ में आ सकता है कि और उनमें से कोई टीचर्स हो जिनसे आपको समझ में आ जाए। So are you getting my point? So आपका कस्टमर, आपका सप्लायर, आपका इन्वेस्टर, ये माइक्रो है, क्योंकि अगर इनको कोई प्रॉब्लम होगी तो सिर्फ आपके बिजनेस को प्रॉब्लम क्रिएट होगी, ये नहीं कि ये ओवरऑल सबको ही इंपैक्ट करने वाले हैं, ऐसा नहीं होगा। It will impact just your business, not anyone else, किसी और के बिजनेस को कोई इंपैक्ट नहीं करने वाला, राइट। तो ये हमारे पास क्या हो गया स्टूडेंट्स, ये हमारे पास आ जाता है माइक्रो एनवायरनमेंट, ठीक है, जहां पे किसको इंपैक्ट हो रहा है, एक को। लेकिन अगर गवर्नमेंट कोई पॉलिसी चेंज कर दे, किसी तरह की टेक्नोलॉजी चेंज हो जाए, ठीक है, अब ये किसको इंपैक्ट करेगा, ये तो ओवरऑल जितने भी लोग हैं उस इंडस्ट्री के अंदर उन सबको इंपैक्ट करने वाला है। तो दैट इज वाई जो बिजनेस एनवायरनमेंट है वो दो पार्ट में क्लासीफाई कर लिया गया, एक माइक्रो में और एक मैक्रो। माइक्रो जो पर्टिकुलर बिजनेस को इंपैक्ट करेगा, ठीक है, और मैक्रो जो पूरी इंडस्ट्री को ही इंपैक्ट करने वाला, राइट। चलो आगे देखते हैं क्या लिखा है इसमें। So the micro environment includes all those factors which are specific to that firm and can be controlled by it to an extent. Okay, so this includes the suppliers, the intermediaries, okay, customers, employees which are part of firm's immediate environment and directly influences its planning and operations. तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि बिल्कुल जो आपसे क्लोजली कनेक्टेड है, ठीक है, जो आपको इंपैक्ट करने वाले हैं और जिसके ऊपर कुछ एक्सटेंट तक आपका कंट्रोल रहता भी है। But the macro environment refers to those factors that influence all the firms of that particular industry. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि वो पूरी इंडस्ट्री को इंपैक्ट करने वाला है। अगर आज हम ऑनलाइन मेथड्स के थ्रू पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं and let's just suppose future में, अब जैसे कि आपको पता है कि कहीं ना कहीं आज होलोग्राम के जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत चल गए। होलोग्राम अगर आपको नहीं पता तो मैं बताता हूँ, जिसमें आपने कई बारी जो बहुत बड़े-बड़े बिलियनर्स हैं, जो टेक कंपनी के जाइंट्स हैं, उनके अगर कभी आपने आ, वो देखे होंगे इंटरव्यूज वगैरह या उनके कोई सेमिनार्स देखे होंगे, तो उनमें बताते हैं कि मैं यहीं पे हूँ, मैं एक जगह अपने घर पे बैठा हुआ हूँ, एग्जैक्टली मेरा एक थ्री डी इमेज किसी एक जगह पे चला दिया जाएगा, तो मैं यहाँ बैठे-बैठे अपने एक्शन करता रहूंगा और वो थ्री डी इमेज वो जहां पे भी जिस भी जगह पे चलाया जाएगा वहां पे वो सेम वही काम करेगा। लाइक मैं यहाँ बैठ के आपको पढ़ा रहा हूँ, बट वर्चुअली नॉट ये वीडियोस के थ्रू, वर्चुअली थ्री डी फॉर्म में मैं आपके बिल्कुल सामने खड़ा रहूंगा। लेट्स जस्ट सपोज कि मैं दिल्ली में बैठा हूं और आपका कोई एक स्टूडेंट्स का बैच बहुत बड़ा कंडक्ट हुआ से इन जयपुर, और I can not travel to Jaipur क्योंकि, या फिर मान लो चार पांच और स्टेट्स के अंदर एक साथ ऑर्गेनाइज हुआ, तो मैं दिल्ली के अंदर बैठा बैठा जो मेरे साथ लाइव बैच है मैं उनको समझा रहा हूँ, बट मेरी एक थ्री डी वर्चुअल इमेज जो होगी प्रॉपर, जो बिल्कुल मुझ जैसी दिखाई देगी, वो वहां पे चलती रहेगी, राइट। क्या पता ये चीज आ जाए, जब ये अभी आ तो रही है क्योंकि अभी इतनी कॉमन नहीं हुई, लेकिन जब ये आ जाएगी तो students will definitely prefer this over online method कि भाई चलो टीचर का एक वो जो फेस है वो भी समझ में आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, फिजिकल प्रेजेंस भी है, वो भी इंपैक्ट कर सकता है। तो ये सबको इंपैक्ट करेगा, ये नहीं कि हमें इंपैक्ट करेगा, जितनी भी इंडस्ट्री एडटेक के अंदर है सबको इंपैक्ट करेगा। That is national and foreign environment. अब उसने क्या कहा है, for an international company the macro environment of home as well as host market will have impact its operation, है ना। तो मतलब तुम्हारी कंट्री के में तो देखना पड़ेगा कि तुम्हारी कंट्री फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को लेके क्या व्यू रखती है, प्लस उनका क्या व्यू है, तो तुम्हें दोनों ही देखना पड़ेगा कि तुम्हारी कंट्री के साथ भी तुम्हारे जो लॉज है तुम्हें वो भी देखने पड़ेंगे, तुम्हारा इकोनॉमिक एनवायरनमेंट भी देखना पड़ेगा, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट भी देखना पड़ेगा, साथ ही साथ यू नीड टू इंश्योर कि उनकी कंट्री की जो रिक्वायरमेंट्स है वो भी क्या है। तो this is something could be known as national and foreign environment. चलो आगे बात करते हैं स्टूडेंट्स, एक बार इसे आप रीड करो तो मैं पानी पी लूँ थोड़ा सा। ओके भाई, होपफुली रीड कर लिया होगा आपने, चलो जितना भी रीड किया, चलो तो आगे है। The world consists of various countries, each having their own diverse systems, physical, ecological, economic, political, socio-cultural, legal and technological. Okay. While in America, promotion is done on the basis of performance. In Japan, the work span of employees in the organization is the criteria. In case of Western countries, people have more disposable income, hence demand for luxury goods is high as compared to Asian and African countries. बिल्कुल सही बात है, and that is the reason कि अगर आप कभी भी हॉलीवुड की ज़्यादातर कोई भी मूवीज देखेंगे तो वहाँ पे आप देखना ऑडी, बीएमडब्ल्यू, लैम्बोर्गिनी जो जैसी गाड़ियाँ जो होती है वो बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं कि वो कौन सी गाड़ी है, it's comparatively common then अगर हम एशियन और अफ्रीकन कंट्रीज की बात करें, जबकि एशियन और अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर इन गाड़ियों का एक बहुत मतलब एक क्लास है, लाइक ऑडी, बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज की तो एक ऑफकोर्स क्लास ही है, राइट, लेकिन उन कंट्रीज में नहीं है क्योंकि डिस्पोजेबल इनकम ज्यादा है। तो यहाँ पे जो एक वर्ड यूज किया गया है student, disposable income, okay, assuming that same thing, तो डिस्पोजेबल इनकम का मतलब क्या है कि स्टूडेंट्स देखो, जो भी इनकम आपके पास है, अगर इस इनकम में से आप अपना जो भी इनकम टैक्स है वो हटा दें, तो इनकम में से टैक्स बचने के बाद जो इनकम बच जाती है that is known as personal disposable income. Okay, तो आपकी इनकम जितनी भी है उसमें से आप अपने टैक्सेस को हटा दें, तो whatever is left with you that will be your personal disposable income. तो आगे में क्या कहा है इसमें देखो, तो these diverse environments provide opportunities as well as threats for companies waiting, wanting to expand beyond their home country. अब उसमें क्या-क्या चीजें देखो हमें देखनी पड़ती हैं। What would be the mode of entry? Of course अगर आपको ये लगता है कि अगर आपको यूएसए में बिजनेस करना है, जापान में बिजनेस करना है, स्विट्जरलैंड में बिजनेस करना है, क्या एंट्री का मोड रहेगा, right? When to enter the market, like what is the right time to enter the market. जैसे अगर मान लो इंडिया में किसी को बिजनेस करना है, कोई चीज वो सोच रहा है कि चलो ये इस तरह का बिजनेस शुरू किया जाए, तो what I think student की बेटर क्या रहेगा इंडिया में बिजनेस करने के लिए कि ना आप जो भी बिजनेस करना चाह रहे हैं, खाने का, कपड़े का, शूज का, तो अगस्त सितंबर के आसपास किया जाए। रीजन क्या होता है कि जनरली अगर आप इंडिया का पैटर्न समझते हो तो एक फेस्टिव सीजन टाइप शुरू हो जाता है सितंबर अक्टूबर के आसपास से। देखो आपको पता ही है दशहरा आता है, करवा चौथ आता है, ठीक है, भाई दूज आता है, और सबसे बड़ा फेस्टिवल दिवाली आता है। फिर just followed by Diwali like आपका क्या कहते हैं गुरु पर्व आता है, ठीक है, क्रिसमस आता है, फिर न्यू ईयर ईव आ जाती है। तो अगर आप कंसेक्यूटिवली देखें तो many events are there along with that. इसी पीरियड के अंदर वो सारे साए आते हैं, वो साए जो शादी वाले होते हैं। तो आप अगर कोई भी इस तरह का बिजनेस करोगे तो high chances of, high chances कि आपका बिजनेस ग्रो कर जाएगा। तो ये हमें हर कंट्री के रिस्पेक्ट में पता होना चाहिए कि राइट टाइम क्या है मार्केट में एंटर करने का, ठीक है। आपकी फिर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, क्या प्रोडक्ट आपको ऑफर करने चाहिए। देखो प्रोडक्ट बहुत ज्यादा मैटर करता है, राइट, ठीक है, कि अब आप कौन से कंट्री में हैं, तो जिस कंट्री में आप हैं उस कंट्री के अकॉर्डिंगली आपको उनके पैटर्न, उनके ट्रेंड, उनके डिमांड को समझना पड़ेगा। बेस्ड ऑन that ही तो आप प्रोडक्ट ऑफर करोगे। ऑफकोर्स आप जापान में वो सामान नहीं बेच सकते हो जो इंडिया में बिक रहा होगा, क्योंकि उनके एक अलग कैटेगरी है, उनके एक अलग डिमांड है, उनके एक अलग रिक्वायरमेंट्स है, राइट। हम उन चीजों को इंडिया में सेल करने की सोच सकते हैं if we want to upgrade India, है ना। टेक्नोलॉजिकली इंडिया भी अपग्रेड हो रहा है तो हम जापान से सामान लाके इंडिया में बेच सकते हैं, लेकिन इंडिया में ऐसे बहुत कम सामान होंगे जो आप जापान में जाकर के बेच पाएंगे। रीजन बीइंग क्योंकि उनका कंजम्पशन पैटर्न अलग है, टेक्नोलॉजिकली वो बहुत अलग है, वो सोच उनकी डिफरेंट है, राइट। तो ये आपको देखना पड़ेगा। Segment of consumers to be targeted, किस किस तरह के कंज्यूमर्स को आप टारगेट करना चाहते हैं। Location of production facility and offices, अगर आपको अपना ऑफिस स्टार्ट करना है तो उसकी लोकेशन क्या होगी। तो ये सब चीजें आपको देखनी पड़ेंगी जब भी आप अपना कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना चाहेंगे, डोमेस्टिक में भी हो चाहे इंटरनेशनली हो। ऐसा नहीं है कि ये सारे क्वेश्चन जो हमारे पास आएंगे वो सिर्फ इंटरनेशनल बिजनेस के लिए आएंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। डोमेस्टिकली भी अगर आप कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो these are the challenge, these are not the challenges but these are the questions which has to be addressed at the earliest, right. चलो ये हमने पढ़ ही लिया। अब देखो हमारे पास यहाँ पे दे रखा है सबसे पहले फिजिकल एनवायरनमेंट के फिजिकल एनवायरनमेंट क्या है। Students I am sure like आप लोग इतने ज्यादा समझदार हैं कि फिजिकल एनवायरनमेंट समझ सके। तो फिजिकल एनवायरनमेंट का मतलब क्या है कि ज्योग्राफिकली वो जगह कहाँ है, क्या नेचुरल रिसोर्सेज हैं, क्या उसका क्लाइमेट है, ये सब कुछ समझना, क्योंकि इसके बेसिस पे आप बिजनेस करोगे। लाइक अफ्रीका है, ठीक है, अब अफ्रीकन कंट्रीज के अगर स्टूडेंट्स मैं आपसे बात करता हूं तो ज्यादातर अफ्रीकन कंट्रीज जो है उनका जो टेम्परेचर है, उनके यहाँ पे जो मौसम रहता है अफ्रीकन और मिडल ईस्ट की कंट्रीज का, वो क्या है, वो ज्यादा हॉट टेम्परेचर्स वाली कंट्रीज है, राइट, ठीक है। मोस्टली उनका टेम्परेचर हमेशा आपको थर्टी, थर्टी फाइव, फोर्टी से ऊपर ही दिखेगा। अब ऐसी जगह पे तुम जाकर के एक जैकेट बेचने का काम शुरू कर रहे हो या स्वेटर्स बेचने का काम शुरू कर रहे हो जिनका जो टेम्परेचर है, जो आपको, आपने सोचा कि चलो बेचूंगा, एंड जो आपको माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस तक के अंदर भी जैकेट आपको वार्म रख सके, आपको लगता है that your business is going to grow? No, not at all. हो सकता है कि आपका ये वाला बिजनेस रशिया के अंदर बूम कर रहा था, आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा था, आप मिलियंस ऑफ डॉलर कमा रहे थे, लेकिन यहां जाते ही it will be a big failure. ऐसा नहीं है कि आपका प्रोडक्ट खराब है, ऐसा नहीं है कि आपकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी खराब है, ऐसा कुछ नहीं है।
प्लानिंग के लाइक आपकी प्लानिंग में दिक्कत है क्योंकि ज्योग्राफिकल लोकेशन है ही नहीं कि इस चीज की रिक्वायरमेंट हो, राइट। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि जो प्रोडक्ट आप बेचने जा रहे हो तो वो कौन से ज्योग्राफिकल लोकेशन में बेचा जा रहा है, based on the geographical location आपको ये चीज डिसाइड करनी, राइट। तो इसमें जरा पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, देखो लिखा हुआ है कि Africa and South America have hot weather climates and thus there is no demand for products like woollen clothes और heaters. The physical environment is an important component that a businessman should analyse before venturing into foreign markets. The various components which are to be looked into are geographic location of the country. जैसा कि हमने पहले ही बात कर ली कि पहले हमें देखना पड़ेगा कि ज्योग्राफिक लोकेशन क्या है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है the country is surrounded by water bodies और it is a landlocked country such as Zimbabwe, Israel, Zambia. Landlocked countries का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, जहां पे सारे तरफ सिर्फ और सिर्फ लैंड लैंड है, मतलब कोई आपके पास कोई भी किसी तरह का समुद्र है ही नहीं। तो अब लैंडलॉक कंट्रीज है तो वहां पे किस तरह के आप, आप वहां पे चले गए, कोई भी आ, सी स्पोर्ट्स के आइटम लेकर के कुछ ऐसी चीजें चलेंगे ही नहीं, राइट। ओके, तो this affects the distribution strategy of a company. In the case of landlocked country, if the concerned country doesn't have good trade relations with its surrounding countries, it creates logistic and distribution problems. ये आप समझ सकते हो कि लैंडलॉक्ड है और तुम अपने आसपास की जो कंट्रीज है उनसे भी तुम्हारा बैर है, मतलब अच्छे टर्म्स नहीं है, तो तुम्हारे पास सामान आने में बहुत दिक्कत हो, right. Second, natural resources. One of the major factors that determine the location of a company's manufacturing plant is the is the availability of natural resources in that country. For example, oil is found abundantly, abundantly in the Middle East countries such as Iraq, Iran, Saudi Arab. Hence, business dealing in oil and natural gas set up their oil plant there rather than in countries where it is not available. तो आप किस तरह, अब जैसे, आ, किस तरह के नेचुरल रिसोर्सेज कहाँ पे प्रेजेंट है उसके रिलेटेड बिजनेस वहां पे करोगे तो that definitely that business is going to grow. जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल लेके बात करूं कि अपने अफ्रीका का नाम सुना ही है, तो वर्ल्ड के अंदर जो सबसे ज्यादा डायमंड की जो माइनिंग की जाती है, ठीक है, एक्सट्रैक्शन किया जाता है, वो अफ्रीका में किया जाता है। और आपने डी बियर्स कंपनी का नाम सुना होगा, वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी है, मतलब आप कह सकते हो it is close to monopoly, right. तो अब मैं वहां जाकर के यही बिजनेस करूँ ना, ठीक है। अब अच्छा आपको बताता हूं, वैसे हम ये मानते हैं कि भाई Bihar has contributed almost nothing, like ऐसा माना जाता है कि बिहार ने क्या ही दिया, क्या ही दिया। मैं आपको एक बात बहुत इंपॉर्टेंटली बता दूं, नेचुरल रिसोर्सेज के मामले में जितना भी टोटल जो गोल्ड का प्रोडक्शन एक्सट्रैक्शन जो है, माइनिंग जो करके निकाला जाता है गोल्ड पूरे इंडिया के अंदर, उसका 44% स्टूडेंट सिर्फ बिहार, बिहार में है। तो आप समझ रहे हो कि मतलब नेचुरल रिसोर्सेज का कितना बड़ा पोर्शन आपके, और 44% गोल्ड, ठीक है, कोई मजाक नहीं है, 50 मतलब ऑलमोस्ट मोनोपोली, ऑलमोस्ट क्या मोनोपोली हो गई, इतने सारे स्टेट्स में एक स्टेट 44% मेजर स्टेक लेकर के बैठा हुआ है, राइट। तो नेचुरल रिसोर्सेज कैसे प्रेजेंट है वहां पे, and climate and topography. Climate and topography have important implications for a company to expand into foreign market in terms of type of product, demand, modification in product. जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, for example, Rolls-Royce company which manufactures cars has to be extensive work on car bodies in Canada. This is because it, it snows heavily in Canada and the salt present in the snow corrodes the body part, right? तो अब मतलब आप अगर किसी कंट्री में जा रहे हैं तो उनकी क्लाइमेट देखना पड़ेगा, ठीक है, कि किस तरह की गाड़ियां वहां पे हम बेच सकते हैं। कोई भी बात गाड़ियों की नहीं है, बात कोई भी प्रोडक्ट की है, राइट, कि उस जगह पे जा करके अगर मैं इसी सेम प्रोडक्ट को उस जगह पे लेकर के जाऊंगा तो वहां पे उसके जो क्लाइमेट है उसकी वजह से मेरे प्रोडक्ट के अंदर मुझे क्या-क्या चेंजेस करने पड़ेंगे, so that if my product is success in this market तो ये वहां भी एक सक्सेस बन सके, राइट। तो ये मुझे देखना पड़ेगा। तो दैट इज फिजिकल एनवायरनमेंट। सबसे पहले जब आप इंटरनेशनली कोई भी बिजनेस लेके जा रहे हैं तो पहले आपको ये देखना पड़ेगा, क्योंकि स्टूडेंट्स अगर आपका इनमें से ही कोई चीज ऐसा मैच ही नहीं हो रहा तो आप वो बिजनेस ले जा ही नहीं सकते ना। जैसे मान लो कि आप एक ब्रांड हो जो ज्यादातर, अ, वुलन क्लोथ्स में ही डील करता है, ठीक है, जैसे आपने उसका नाम सुना होगा, आ, जस्ट स्किप हो गया माइंड से, और अच्छा ब्रांड है वुलन क्लोथ्स के लिए इंडिया में अगर आप देखोगे तो बहुत अच्छा ब्रांड है और लोग काफी, हाँ मोंटी कार्लो है ना, अगर आप मोंटी कार्लो की बात करें तो आप उसके स्वेटर्स का भी देखें। ऐसा मैं नहीं कह रहा कि उसके अलावा कोई ब्रांड नहीं है, मैं अपनी नॉलेज के हिसाब से बता रहा हूँ एंड जस्ट आप रिलेट करना है इसको। तो Monte Carlo is a very good brand, उसके स्वेटर्स उसकी जैकेट्स काफी वार्म है और अच्छे हैं। अब क्योंकि मोंटी कार्लो इस सेगमेंट में बहुत अच्छा है और वो यहाँ डील कर रहा है, अब वो अपने आप को एक्सपैंड करना चाह रहा है से इन मिडल ईस्ट, नहीं हो पाएगा क्योंकि मिडल ईस्ट के हिसाब से तो उसका प्रोडक्ट चलेगा ही नहीं ना, क्योंकि वहां पे इतनी ठंड है ही नहीं, राइट। तो इसलिए आपको ये देखना पहले फिजिकल एनवायरनमेंट बहुत जरूरी है कि जो प्रोडक्ट आप अपना किसी एक कंट्री में लेके जाना चाह रहे हो उसकी लोकेशन कैसी है, नेचुरल रिसोर्सेज वहां पे किस तरह के प्रेजेंट है, तो वहां पे कौन-कौन से बिजनेस बूम कर सकते हैं और क्लाइमेट के अकॉर्डिंगली आपका प्रोडक्ट एक सक्सेस होगा या फेलियर होगा, that you have to look, ठीक है। तो ये फिजिकल एनवायरनमेंट हो गया सबसे पहली चीज, राइट। चलो इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट। तो इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट का मतलब क्या हो गया? देखो इकोलॉजिकल इट्स नॉट इकोनॉमिकल, मैं इसको इकोनॉमिक एनवायरनमेंट नहीं बोल रहा। इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट का मतलब होता है, जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल लेके बात करता हूँ, आई होप आप लोगों ने भूटान का नाम डेफिनेटली सुना होगा, राइट, हमारी नेबरिंग कंट्री है। अब भूटान जो कंट्री है ना, ये आपको कहती है कोई भी टूरिस्ट यहाँ पे अगर जाएगा फॉरेन से, मतलब फॉरेन मतलब इंडिया को छोड़ करके, ठीक है, और इंडिया से, तो इन्होंने दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है कि अगर आप इंडिया से आ रहे हो या फिर आप बाकी रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में किसी भी कंट्री से आ रहे हो, यहाँ पे आपको एक ग्रीन टैक्स नाम की चीज होती है जो आपको पे करनी पड़ती है। इंडियंस के लिए थोड़ा सा कम है और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के लिए थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है। और ये पर डे का होता है स्टूडेंट्स, आपको पर डे जब तक आप उस जगह पे हैं ये आपको देना ही पड़ेगा, क्योंकि भूटान इस बात को क्लेम करता है कि हम किसी भी तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट नहीं कर रहे and we are trying our best कि हम कोई भी ऐसी चीज बनाए भी ना और करे भी ना जिससे कि हमारे जो इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट है उसको कोई हार्म कर पहुंचे। हमारा एयर, हमारा वाटर, हमारा सॉइल कुछ भी पॉल्यूट नहीं होना चाहिए। टूरिस्ट आ रहे हैं, घूम रहे हैं, उसकी वजह से जो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती हैं उसको रेक्टिफाई करने के लिए we are charging you these tax, so that जो भी आप अपने घूमने की वजह से जितना भी एनवायरनमेंट पॉल्यूट कर रहे हो उसके लिए उसको रेक्टिफाई करने के लिए उसका उतना अमाउंट दिया जा सके, राइट। तो this is called ecological environment, कि वहां पे किस तरह की सॉइल है, किस तरह के मतलब वहां पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेके किस तरह के कॉन्सेप्ट चलाए जाते हैं, आपको वो कंट्री जैसे कि वो काम करने देगी या नहीं करने देगी। देखो स्टूडेंट्स, मैं आपको एक बात बताता हूँ, ठीक है, और लाइक ये तो कुछ मूवीज में भी है जो आप देख सकते हो। और अभी रिसेंट की एक मूवी आई थी 2023 के अंदर, जवान मूवी है ना, शाहरुख खान सर है, तो उनकी ये मूवी आई थी शाहरुख सर की। तो जवान मूवी में ये दिखाया गया कि जो विलन है, ठीक है, अगर आप याद कर पाए, विजय सेतुपति जो विलन है वो एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस रखते हैं, ठीक है, और आई थिंक कुछ मेडिसिन फार्मास्यूटिकल्स को लेकर के वो कॉन्सेप्ट होता है, जिसमें एक पर्सन होता है जो कहता है कि भाई मतलब अलग-अलग जगह से वो पूरी कॉन्फ्रेंस में लोग आकर के बैठे होते हैं, तो वो बताते हैं कि भाई हमें किसी भी देश के अंदर काम करने के लिए ये चाहिए, वो चाहिए, ये, ये चीजें चाहिए, ठीक है, और बाकी कोई भी देश किसी चीज की परमिशन नहीं देगा, बट इंडिया, इंडिया में जितनी भी परमिशंस लेके आनी है, चाहे किसी भी कोई सी भी चीज की हो, I take care of it. और पता नहीं कितने बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट होता है जिसमें वो कहते हैं कि इतना हजार करोड़ रुपए लगेगा, तो विजय सेतुपति सर कहते हैं कि इतने करोड़ तो मैं लगाने को तैयार हूं। अब इस सीन के थ्रू मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूं कि जो जवान मूवी में कॉन्सेप्ट दिखाया गया उसमें यह बताया गया है कि इंडिया के अंदर इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट आपके बिजनेस को इंपैक्ट कर ही नहीं सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि यहां पे if you are bribing people तो आप अपना कोई भी काम निकलवा सकते हो।
राइट। उसमें साफ साफ बताया गया है, वो कहते हैं कि भाई इतना इतना प्रोजेक्ट में पैसा लगेगा और ये नुकसान हो सकता है, वो नुकसान हो सकता है, और दुनिया में कहीं भी तुम्हें परमिशन नहीं मिलेगी, लेकिन इंडिया के अंदर इस चीज की परमिशन मिल जाएगी और ये बहुत प्रॉफिटेबल होगा। तो इसका मतलब आप समझ रहे हो कि इंडिया में ecological environment is not a big challenge at the moment. हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट बहुत काम कर रही है, ठीक है। हो सकता है फ्यूचर में इंडिया में भी ऐसे अननेसेसरी के जो भी बिजनेस हैं वो बंद हो जाए, बट अभी तो नहीं है। तो इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट तो आपको देखना पड़ेगा कि आप जो बना रहे हो उसके जो रेजिड्यूज हैं, जो बची हुई चीजें हैं, उससे एनवायरनमेंट कितना इंपैक्ट और वहां की गवर्नमेंट उसके लिए क्या कंसर्न रखती है। तो इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट इस तरीके से बिजनेस को इंपैक्ट करता है। चलो पढ़ते हैं। Sustainable development and environmental protection have become important topics in international business forums. The companies can no longer work with profit as their objective. अब आप सिर्फ प्रॉफिट के लिए काम करोगे ऐसा नहीं होगा। प्रॉफिट के साथ में अलॉन्ग विद योर प्रॉफिट आपको ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि किसी भी तरह का एनवायरमेंट पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, राइट। They need to keep a check on the impact of their activities on the ecological systems. Many countries such as Germany have strict environmental protection laws. In case of violation of them, strict action is taken against the company concerned. The environment laws pertain to areas like air emissions, soil control, waste disposable systems, using eco-friendly raw materials and processes, and the release of toxic substances dangerous to health, conserva- uh, conservation of forest, water management system, etc. In China, the Institutes of Public and Environmental, Environmental Affairs publishes the list of companies responsible for causing water pollution. Some of the companies in this list include Pizza uh, Hut Kentucky, वही पिज्जा फ्राइड चिकन, ठीक है, that is KFC, ठीक है, and uh, Du Point and four branches of Pepsi Cola. So मतलब ये उन्होंने कुछ नाम बताए हैं जिन लोगों ने क्या किया, जिन लोगों के एक्शंस की वजह से चाइना का जो भी एनवायरमेंट पॉल्यूशन हो रहा होगा वो हो रहा होगा, जिसकी वजह से उन्होंने उनको बैन कर दिया। तो आपको ये चीज जरूर देखनी पड़ेगी कि उस देश का जो गवर्नमेंट है वो कितना स्ट्रिक्ट है इकोलॉजिकल जो इम्बैलेंसेस है उनको लेकर के। Okay, every MNC talks about corporate social responsibility, CSR होता है। आ, अब अगेन क्योंकि आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, डेफिनेटली आपने पढ़ा ही होगा, सीएसआर होता है कि हर कंपनी को कुछ कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, जो भी वो अर्न करते हैं उसके अंदर से कुछ वो लोग एक टैक्स बचाने का भी एक तरीका होता है कि कंपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज के अंदर हम डोनेट कर रहे हैं एनवायरनमेंट के लिए या गरीब बच्चों के लिए, जो भी है। So working towards a fairest society and acting uh, turpenoid towards the environment. But such a scenario in China reflects a different picture. This requires the government to be stricter in implementing these laws for the protection of the environment. In India, a company has to obtain environmental permits from the state and local bodies while Setting up a manufacturing plant. These boards ensure that the company is adhering to the environmental rules set by the legal system. चलो अच्छी बात है। तो देखो सीपीसीबी बोर्ड नाम की इंडिया में भी चीज है, which is control CPCB controller of pollution control board of India, ठीक है। um, कुछ ऐसे ही है, सीपीसीबी है और कन, कंट्रोल पोल्यूशन बोर्ड तो है एक, मेरे को वो सी याद नहीं आ रहा, जो भी एक है तो है तो इतना इफेक्टिवली काम कर रहा है दिस पार्ट, ठीक है, कि तुमने बना तो दिया ऑर्गेनाइजेशन कि भाई, और ऑर्गेनाइजेशन को काम भी दे दिया कि भाई तुम्हारा काम ये है, लेकिन वो कितनी इफेक्टिव है अपना काम करने में, ये तो बहुत मैटर करता ही करता है ना। तो ये हमारे पास हो गया स्टूडेंट्स इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट। चलो अब ये एक एग्जांपल दिया हुआ है बस, जैसे rose country. So what is rose country, मैंने आपको आई थिंक प्रीवियस एक या दो लेक्चर में, जो प्रीवियस हमारा लेक्चर हुआ था उसके अंदर चैप्टर के अंदर मैंने आपको बताया था यूसेडार, तो that is Republic of यूसेडार, उसे रोज कंट्री कहते हैं क्योंकि उसका जो एनवायरनमेंट है स्टूडेंट, उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो जो इंफॉर्मेशन मैंने आपसे शेयर की है, it is the third largest exporter of roses in the world. World के अंदर जितने भी रोजेस बनाए जा रहे हैं उसके लार्जेस्ट एक्सपोर्टर कौन है, उसके लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है rose country, right. So this is because it receives direct sunlight throughout the year as it is located near the equator. Also, roses are grown at an altitude of 2800 to 3000 meters, thereby providing ideal conditions for long stemmed roses, right? तो अब आप समझ रहे हो ना कि किस कंट्री के पास किस तरह की चीजें मिली हुई हैं, उसके बेसिस में कौन सा बिजनेस वहां पे सही रहेगा, ये सबसे पहले आपको डिसाइड करना पड़ता है, राइट। तो ये हमारे पास क्या आ गया कि इस तरीके से आपका जो फिजिकल एनवायरनमेंट है वो आपके बिजनेस को इंपैक्ट करता है।